तो दोस्तों आज से हम मार्वल की एक बिल्कुली नई कॉमिक सीरीज को स्टार्ट करने जा रहे हैं और इस नई कॉमिक सीरीज का नाम है The Next Avengers Avengers मार्वल की दुनिया के वो सूपर हिरोज हैं जिनोंने दुनिया को हर बार हर बड़े खत्रे से बचाया है और अगर हम बात करें Next Avengers की तो Avengers की ये टीम फ्यूचर से बिलोंग करती है और इस पूरी कॉमिक सीरीज के अंदर हम लोग यही जानेंगे कि मार्वल की दुनिया का फ्यूचर कैसा है और फ्यूचर की दुनिया से बिलोंग करने वाले सूपर हिरोज यानि की Next Avengers वो कैसे हैं तो आईए हम बिना देरी किये मार्वल की इस कमाल की टाइम ट्रेवलिंग कॉमिक सीरीज को स्टार्ट करते हैं लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें और वीडियो को लाइक करने के साथ वीडियो के कमेंट बॉक्स के अंदर एक प्यारा सा कमेंट भी ज़रूर करें तो फिर आईए अब बिना किसी देरी के आज की सकमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो इस कहानी की शुरुआत होती है आज से कई साल फ्यूचर में जहां पर हम ये देखते हैं कि एक काली अंधिरी रात के अंदर बहुत जोरू की बारिश हो रही थी और उसी बारिश में एक आदमी जमीन पर बैठा हुआ था और वो चिलाते वे अपने सामने खड़े कुछ लोगों से कह रहा था क्या तुम जानते भी हो मैं कौन हूँ और तुमें जरा भी अंदाजा है कि तुमने क्या किया है मैं इमोटस हूँ लॉर्ड इमोटस इस पूरे टाइम का मास्टर मैं तुम्हारे जनम से पहले से हूँ और तुम जब मर जाओगे मैं उसके बाद भी एक्जिस्ट करूँगा मैंने तुम सब की लाइफ देखी है और सिर्फ तुम सब की नहीं मैंने बहुतों की लाइफ देखी है और यही सब देखकर मैंने इतने साल बिताए हैं पर आज आज जो तुम सब ने यहां पर किया हैं उसके लिए मैं तुम्हें जान से मार दूँगा मैं तुम सब को मिटा दूँगा तुम में से हर एक मारा जाएगा लेकिन फिर वो आदमी इसके आगे कुछ बोल पाता कि उससे पहले ही उसके उपर एक जोड़दार लाइटनिंग अटैक होता है और उस अटैक की वज़े से वो वहीं पर बिहोश हो जाता है और फिर उस आदमी के सामने हम पांच बच्चों को देखते हैं और उन्हें देखकर हमें पता लगता है कि वो पांच और कोई नहीं बलकि एवेंजर्स के बच्चे हैं और इन सब के सामने जो शक्स है जो उपने आपको लॉर्ड इमोर्टर्स बता रहा था वो और कोई नहीं बलकि गैंग दा कॉंकरर है और अभी उसे जो बिजली का जटका लगा है वो भी उसे इन पांचों बच्चों में से एक थौर की बेटी ने दिया है ये लाइटनिंग अटेक करने के बाद वो कहती है आह कुछ जादा ही बोल रहा था पर उसकी बात खतम होते ब्लैक पैंथर का बेटा बोलता है अब ये क्या किया? सुनने तो देते बोल क्या रहा था क्या यार तुम लोग भी बहुत जल्दी में रहते हो लेकिन फिर तभी कैप्टन अमेरिका का बेटा बोलता है क्या तुम सही में उसकी बातों पर ध्यान दे रहे थे क्योंकि सच बताऊं तो मैं तो उसकी बातों को सुन भी नहीं रहा था और फिर जब इन सब की बाते खतम होती है तब इस future scene के बाद हमें सीधा present time दिखाय जाता है और present time में हम Captain Steve Rogers को देखते हैं जिन्होंने अभी अभी दा सीज के इवेंट्स के बाद Avengers की एक नई टीम को फॉर्म किया था मैं आप सभी को बता दू कि ये इवेंट Marvel Comics के दा सीज इवेंट्स के बाद गए और इसलिए यहाँ पर Avengers की एक नई टीम बनाई गई है जो कि दा सीज इवेंट के अंदर टूड गई थी इस नई Avengers टीम के अंदर कई सारे मेंबर्स होते हैं जैसे कि Captain Steve Rogers, Iron Man, Iron Fist, Spider Man, Wolverine, Thor, Spider Woman, Hawkeye और भी बहुत सारे सुपर हिरोज इसके एक दिन बाद Avengers की ये नई टीम सीधा Chicago City के अंदर पहुँचती है जहां पर वो सभी मिलकर एक डिस्ट्रोई होई बिल्डिंग को recover कर रहे होते हैं और Captain Steve Rogers वहाँ पर खड़े होकर सभी Avengers को coordinate कर रहे होते हैं पर तभी Captain के पास Wonder Man आता है जो कि Captain से कहता है Captain मैंने आपको पहले भी समझाया था और अब भी समझा रहा हूँ आपका Avengers को फिर से जोडने का आइडिया बिल्कुल बेकार है ये एक साथ काम करी नहीं सकते पर उसकी बाते सुनकर Captain उससे कहते है Wonder Man तुम पहले खुद एक Avengers थे इसलिए तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हारे मूँसे ये बाते अच्छे नहीं लगती ये सुनकर Wonder Man कहता है हा मैं जानता हूँ मैं भी एक Avengers था और शायद इसलिए मैंने वो सब देखा जो आप नहीं देख पा रहे है इन Avengers के एक साथ रहने से सिर्फ तभाई हुई है Avengers और Mutants का जगडा, Civil War ये सब जब तक एक साथ रहेंगे योहीं लड़ते रहेंगे और ये सब तो आपने भी अपनी आखों से देखा कैप्टन तो आप मेरी बात क्यों नहीं समझते हैं पर ये सारी बाते सुनकर कैप्टन स्टीव रोजर्स Wonder Man की बातों से एगरी नहीं करते हैं और उसे ये समझाने की कोशिश करते हैं कि क्यों Avengers की टीम दुनिया के लिए बहुत जरूरी है पर Wonder Man कैप्टन की बाते नहीं समझता और वो वहाँ से चला जाता है और जाते जाते वो Avengers की टीम भी छोड़ देता है इसके अगले दिन सारे Avengers Avengers Headquarter के अंदर इखटा होते हैं और यहीं पर हमें ये भी पता लगता है कि कैप्टन स्टीव रोजर्स का दोस्त Bucky Barnes अब दुनिया के लिए नया कैप्टन अमेरिका बन चुका है और इसलिए कैप्टन स्टीव रोजर्स की शील्ड भी उसके पास ही है यहाँ पर इखटा होने के बाद सभी Avengers आपस में बहस करने लगते हैं और टॉनि स्टार कैप्टन स्टीव रोजर्स से कहता है स्टीव तुमारे कहने पर हम लोग यहां आतो गई है पर सच बताऊं मैं खुदी Avengers टीम जॉइन करने से डर रहा हूँ और तुम भी जानते हो कि Civil War में हम सबने क्या कर दिया था आइरन मैन की बाते सुनने के बाद कैप्टन स्टीव रोजर्स उसे जवाब देते हैं मैं जानताओ टोनी मुझे वो सब को शियाद है और इसलिए इस बार जो नई Avengers की टीम हमने बनाई है उसे हम में से कोई एक नई बलकि मारिया हिल लीड करेगी और फिर इसके तुरन पादी कैप्टन स्टीव रोजर्स वहाँ पर मारिया हिल को बलाते हैं कैप्टन स्टीव रोजर्स सभी को बताते हैं आप सभी जानते हैं कि मारिया हिल एक काबेल शील्ड ऑफिसर है और वो शील्ड की डिरेक्टर भी रह चुकी है और इसलिए मारिया हिल के पास टीम को लीड करने की बहुत अच्छी काबिल यत है और इसलिए मैंने फैसला किया है कि इस बार हमारी इस नई Avengers टीम को Warrior Hilli leed करेगी इसके बार जैसे ही सभी ये जानते हैं कि इस बार उन सभी इवेंजर्स राजी हो जाते हैं और उनकी ये नई Avengers टीम एक बार फिर से फॉर्म हो जाती है टीम के सारे मेंबर्स आपस में बात करी रहे होते हैं कि तभी वहाँ पर स्पार्डर मैन का स्पार्डर सेंस जोड़ जोड़ से बज़ने लगता है और यह फिल करते ही स्पार्डर मैन कहता है दोस्तों मेरी बात सुनोगे और फिर तभी बूम वहाँ पर एक जोड़तार धमागा होता है और फिर इसके बाद ही उन सब के सामने कैंग दा कॉंकररर खड़ा होता है वो वहाँ पर आते ही सारे अवेंजर से कहता है दुनिया के रखवालो मेरी बात ध्यान से सुनो इस टाइम पर मैं तुम सब को एक वर्णिंग देने आया हूँ और इसलिए तुम सब मेरी ये वर्णिंग ध्यान से सुनो पर कैंग इसके आगे कुछ बोलता कि उससे पहले ही थौर अपने म्योनिट से कैंग के उपर एक जोड़दार लाइटनिंग अटेक करता है और उस अटेक के लगते ही कैंग दा कॉंकरट बहुत दूर जाकर गिरता है उसके दूर गिरने के बाद सारे हीरोज धीरे धीरे करके उसके पास आते हैं और वहाँ पर आते ही थौर कैंग से कहता है तुमने यहाँ पर आने के लिए बहुती गलट टाइम चुना है कैंग और तुम्हारी इन हरकतों को देखकर तुम्हें लगता है कि हम लोग तुम्हारी बात सुनेंगे इसके ठीक बात Iron Man कहता है हाँ कैंग थौर ने बिल्कुल सही का और इसी रहे तुम्हारी भला इसी में है कि तुम अभी चुप चाब फ्यूचर में वापस चले जाओ क्योंकि हम सबको तुम्हारी किसी भी वर्णिंग से कोई फरक ने पड़ता पर उन दोनों की यह बात सुनते ही कैंग धीरे से अपने घुटनों पर बैठता है और अपने हाथ में एक पाउरफुल डिवाइस दिखाता है कैंग टॉनी स्टार्क से कहता है तो स्टार्क अब तुम्हारा क्या कहना है उस वेपन को देखते ही आइरन मैन काफी डर जाता है और वो अपने सारे साथियों से कहता है ओके सब के साब पीछे हो जाओ ये कोई मजाक नहीं है कैंग ये तुम्हें कहां से मिला कैंग उसे जवाब देता है स्टार्क टाइम में कोई ऐसा वेपन नहीं है जिसे मैं हासिल न कर सकू पर ये सुनते ही आइरन मैन कहता है लेकिन ऐसा हो कैसे सकता है मैंने तो अब तक इसे बनाया भी नहीं है पर क्यां कहता है हाँ तुम बनाओगे तुम इसे आगे चलकर बनाओगे स्टार्क लेकिन ऐरन मैन जवाब देता है नहीं कभी नहीं मैं इसे कभी नहीं बनाओगा ये सब सुनकर थौर ऐरन मैन से पूछता है टॉनी ये सब क्या है? क्या चीज है ये? आइरन मैन उसब को बताता है ये डूमस्टे डिवाइस है एक ऐसा डिवाइस जो एक बार में पूरे शेहर को उड़ा दे ये एक डार्क मैटर एक्सिलेरेटर है जो कि सिर्फ डिस्ट्रक्शन कर सकता है ये सब सुनता है स्पार्डर वुमेन कहती है लेकिन तुमने ये बनाया है क्यों टॉनी आइरन मैन जवाब देता है मैंने नहीं बनाया मैने तो बस इस चीज के बारे में सोचा था और इसके तरीके को एक पेच पर लिखा था पर इसे कभी बनाया नहीं अरे भलकि मैने तो ये भी फैसला किया था कि मैं आपसे इस चीज के बारे में सोचूंगा भी नहीं बनाना तो बहुत दूर की बात है ये सब सुनने के बाद कैप्टन स्टीव रोजर्स कैंग से कहते हैं कैंग क्या चाते हो तुम यहाँ पर क्यों आयो और इन सब के सिम्मेदार सिर्फ तुमारे बच्चे होंगे वही नेक्स्ट आवेंजर्स और फिर ये सब बोलने के बाद ही कैंग दा कॉंक्रर उन सब इको वहाँ पर फ्यूचर की विजूल्स दिखाता हैं वह विजूल्स दिखाते हैं कैंग उन सब से कहता हैं ये फ्यूचर की दुनिया हैं वह दुनिया जिसमें तुमारे बच्चे रहते हैं लेकिन देखो इस दुनिया को ये पूरी तरह से बरबाद हो चुकी है और जानते हैं ये सब किस ने किया हैं अल्टरॉन ने और तुम सब तो अल्टरॉन को बहुत अच्छे से जानते होंगे क्यों है ना मैं सही कहा रहा हूँ ना टॉनी स्टार्क हैंक पिम की वो गल्ती जिसने अल्टरॉन जैसे AI को जन्दिया वो इस दुनिया के लिए मुसीबत बन गया तुम सब ने उसे रोका भी और शायद उसे रोकने में कामयाब भी रहें लेकिन पूरी तरह से नहीं अल्टरॉन को खतम करना बिल्कुल भी आसान नहीं है और इसलिए वो फ्यूचर में फिर से सामने आएगा और इस पूरी दुनिया को मिटा कर रख देगा लेकिन तुमारे बच्चे उसे रोक देंगे वो सब काबिल है शायद तुम सबसे भी जादा काबिल लेकिन आखिरकार वो है तो बच्चे ही न अल्टरॉन को मिटाने के बाद उनके हाथों में एक ऐसी तागत लग चुकी है जो ताकत अगर उनसे वापस नहीं ली गई तो वो पूरी दुनिया को मिटा कर रख देंगे अल्टरॉन ने सत्यनाश किया है और तुमारे बच्चे महा सत्यनाश कर देंगे तो इसीलिए एवेंजर्स इससे पहले कि ऐसा कुछ हो तो मैं फ्यूचर के एक एक एबसलूट टाइम को चेंज करना होगा ताकि उससे ये सारी तबाही रुख सके कैंग दद कॉंक्रर की ये सारी बाते सुनकर इसपारडी धीरे से कहता है क्या का इसने बच्चे? हमारे बच्चे? अरे मैं तो खुद एक बच्चा हूँ सभी एवेंजर्स कैंग की बाते सुनकर बहुत कन्फ्यूज थे क्योंकि जाहिर है फ्यूचर और फ्यूचर में होने वाली चीज़ों के बारे में समझना हर किसी के बस की बात नहीं है और आखिर एवेंजर्स अपने बच्चों वाली बात पर भरोसा कर भी कैसे सकते थे? आखिर का रियल लाइफ में उनके बच्चे थे ही कहाँ वो सब तो फ्यूचर में होने वाला था और फ्यूचर के बारे में उनमें से किसी को पता नहीं था इसके बाद होगाई कैंग से कहता है अच्छा अगर चलो मान भी लिया कि तुम जो भी बोल रहे हो वो सही बोल रहे हो इसके आगे कैंग उन सबसे कहता है एवेंजर्स मैं ये जानता हूँ कि तुम सब किसी भी हालत में दुनिया को बरबाद नहीं होने दोगे और नहीं तुम लोग कभी ये चाहोगे कि दुनिया की बरबादी का कारण तुमारे बच्चे बने तो इसलिए अब फैसला तुमारे हाथ में है कि क्या तुम ये सारी तबाई रोकना चाहते हो या फिर योँ ही खड़े होकर ये सारा तमाशा देखना चाहते हो और हाँ अगर तुमने इस चीज में मेरा साथ दिया तो मैं तुम सबसे वादा करता हूँ कि मैं आगे से तुमारे रास्ते का काटा नी बनूँगा और फिर ये बोलकर कैंग वहाँ से टेलिपोर्ट होने लगता है लेगिन फिर तभी आरेन मैं चिलाते हो इससे पूछता है कैंग मेरे पास कोई टाइम मशीन नहीं है आखिर मैं फ्यूचर के बारे में जानूँगा कैसे और कैसे ट्रेवल करूँगा टाइम में पर कैंग जाते जाते कहता है तुम ये कर लोगे स्टाक तुम ये कर लोगे और फिर कैंग वहाँ से टेलिपोर्ट होकर गायब हो जाता है इसके बाद कैप्टन स्टीव रोजर्स सभी से कहते हैं तो अब हमें एक टाइम मशीन चाहिए क्यों है ना लेकिन आइरन मैन कहता है हाँ पर हमारे पास टाइम मशीन नहीं है हम क्या करेंगे लेकिन फिर तभी स्वाइडर मैन आइरन मैन से कहता है मिस्टर स्टार्क मैं जानता हूँ आप टाइम मशीन बना लेंगे आप टोनी स्टार्क है लेकिन फिर तभी होकाई और उस टाइम का कैप्टन अमेरिका यानि की बकी बांस दोनों सभी सूपर हीरोस से कहते हैं कम ओन गाइस तुम लोग क्या कैंक की बातों पर भरोसा कर रहे हो वो जूट भी तो बोल सकता है ये उसकी कोई चाल हो सकती है और मान लेते हैं कि फ्यूचर में कोई ऐसी प्रॉब्लम है भी तो हमें उससे क्या हम तो इस टाइम के सूपर हीरोस है ना फ्यूचर के थोड़ी हमारे प्रेजेंट टाइम की तकलीफे कम है क्या जो हम फ्यूचर के बारे में सोचें पर ये सब सुनकर थौर कहता है नहीं फ्यूचर के बारे में सोचना हमारी जिम्मेदारी है और जरा एक बार सोचो तोर की बाते सुनकर कैप्टन स्टीव लोजर्स कहते हैं यह सब हमारी जिम्मेदारी है और हम अपनी जिम्मेदारी हो से अपना मूनी मोड़ सकते हैं तॉनी तुमें टाइम मशीन बनाने के लिए किसकी ज़रूरत है बता हो यह सुनते ही आरेन मैं जवाब देता है डॉक्टर डॉम पर वो आदमी भरोसे के लायक नहीं है और हाँ इस काम में रीड रिचर्ड्स भी मेरी मदद कर सकता है पर काफी टाइम से हम मैं से कोई भी उसे कॉंटरेक्ट नहीं कर पाया है और इसलिए अभी वो भी हमारी मदद के लिए नहीं आ सकता ये सुनकर कैप्टन स्टीव रोजर्स मारिया हिल से कहते है मारिया शील्ड के रिकॉर्ड्स उठाओ और चेक करके मुझे बताओ कि कौन से ऐसा आदमी है जो हमारे काम आ सकता है पर कैप्टन की बाते खतम होते ही वलवरीन कहता है जरा रुको मारिया इसकी कोई जरुवत नहीं क्योंकि मैं जानता हूँ कि हमारी मदद कौन कर सकता है इदर कैंग जो कि टेलिपोर्ट होकर सीधा फ्यूचर में आ गया था उसके वहाँ पर आते ही उसके पीछे से आवाज आती है जो कि कैंग से कहती है तो क्या तुमने काम पूरा किया कैंग उसे जवाब देता है हाँ मैंने उस सब को वर्निंग दे दी है और आप वो सब फ्यूचर में आ रहे हैं यानि कि यहां आ रहे हैं और फिर तब ही आवाज आती है हाँ बहुत अच्छी बात है और फिर इसके ठीक बाद ही हम यह देखते हैं कि वो आवाज और किसी की नहीं बलकि माइस्टो की है यानि कि हल्व का फ्यूचर वर्जिन इदर प्रेजेंट टाइम में हम यह देखते हैं कि फुलवरीन जिस आदमी की बात कर रहा था वो था मार्वल बॉय एक ऐसा क्री लड़का जिसके अंदर कई कमाल की शक्तियां थी और वो भी काफी टाइम से अर्थ पर ही था सभी सूपर हिरोज मार्वल बॉय के पास आते हैं और वहाँ पर आते ही आईरन मैन उससे कहता है ए बच्चे मार्वल बॉय हमने तुम्हारे बारे में बहुत सुनाए तुम्हारा दिमाग बहुत तेज है और तुम्हारे पास कुछ ऐसी टेक्नोलोजिस है जिन्हें हसल करने में हम हुमन्स को सदिया लग जाएंगी और इसलिए हमें तुम्हारी मदद की जरूरत है हम चाहते हैं कि तुम हमारा साथ दो आगे Iron Man उससे कहता है सुनो बच्चे हमें किसी ऐसे की ज़रूरत है जो कि Time Space Dimension के एक्विशन को समझता हो और फिर यह सुनते ही Marvel Boy कहता है अरे मुझे यही तो आता है यह सुनकर Iron Man कहता है यह तो बहुत अच्छी बात है और इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ मिलकर एक Time Machine बनाओ ताकि उस Time Machine की मदद से हम फ्यूचर में जा सके इसके अगले दिन New York City के Avengers Headquarter के अंदर हम यह देखते हैं कि Tony Stark Marvel Boy के साथ मिलकर Time Machine के उपर काम करना स्टार्ट कर चुगा था और जो सूपर हीरोज उनका साथ देना चाहते थे वो इस काम में उनका साथ भी दे रहे थे जैसे कि Thor और Spider Man पर लगता है इस टाइम पर वो सभी Time Machine नहीं बना रहे हैं बल्कि वो एक ऐसे डिवाइस को बना रहे हैं Marvel Boy सभी को वो Visuals दिखाता है और कहता है ये सारी वो Possibilities है जो कि Future में हो सकती है पर ये सुनता ही हो का ही कहता है अरे तो इन में से हमारा Future कौन सा है Marvel Boy जवाब देता है इन में से कोई भी हो सकता है Time का Concept बहुत अलग है और इसलिए ये ज़रूरी नहीं कि तुम सबका Future constant हो वो बदल भी सकता है और इसलिए ये सब वो कुछ Possibilities है जो तुम सबका Future बन सकती है इसके बाद ही उनी Visuals के अंदर Avengers उनमें अपने बच्चों को भी देखते हैं और उन्हें पता लगता है कि उनी की तरह उनके बच्चे भी फ्यूचर में चलकर एक Avengers टीम को फॉर्म करेंगे जिसका नाम पढ़ेगा Next Avengers उन सबको देखकर Captain Steve Rogers कहते हैं क्या ये हमारे बच्चे हैं तभी Thor कहता है जरह ये देखो ये तो Lord Emotis है गैंग का एक Variant और की बात सुनका Tony Star कहता है हाथ और तुमने बिल्कुल ठीक कहा ये तो कैंग है इसे हमारे बच्चों ने हरा दिया उन सबी बच्चों ने मिलकर कैंग को बहुत बुरी तरह से मारा था और इसलिए उन सबको ऐसे देखकर सभी हीरोस हैरान हो गए थे कि आखिर उनके बच्चे इतने बूटल कैसे हो सकते हैं वो सभी ये सोचने लगे कि शायद कैंग ने आकर उन्हें जो वर्निंग दी थी वो उसने उन सबसे बिलकुल ठीक कहा था वो सभी उन सारी टाइमलेंस की पोसिबिलिटीस को देख रहे थे लेकिन फिर तभी अचानक से वो सारे टाइमलेंस शैटर हो जाते हैं और एक है करके टाइमलेंस तूटने लगती है और फिर इसके बाद ही वो डिवाइस बंद हो जाता है जिसके बाद उनके सामने के सारे विज्वल्स हड़ जाते हैं ये देखकर टॉनी स्टार्ग मार्वल बॉई से कहता है ये क्या था? क्या ये डिवाइस तूट गया है? पर मार्वल बॉई टॉनी स्टार्ग को जवाब देता है नहीं ये डिवाइस नहीं टोटा बलकि ये सारी timeline सी टूट गई है सारी timeline shatter हो गई है और ये जो भी वाइब बहुत करण हुआ है पर आखिर ये कर कौन सकता है पर अभी हमारे लिए सबसे ज़रूर ये है कि जो भी timeline स्टूट गई है हमें उन्हें फिर से ठीक करना होगा क्योंकि शाय तुम सब जानते नहीं हो, टाइम लीनियर नहीं होता, जिसका मतलब अगर एक टाइम लाइन में कोई गड़बड होगी, तो उसका इंपक्ट बाकिस सारे टाइम लाइन्स पर पड़ेगा, इसके बाद ही वहाँ पर एक जोड़ता धमागा होता है, और सारे हिरो इसके बाद ही थौर वंडर मैं के सामने आता है, और फिर उन दोनों के बीच फाइट स्टार्ट हो जाती है, सारे एवेंजर से एक साथ मिलकर वंडर मैं पर एटेक करने लगते हैं, और वंडर मैं अकेले ही उन सबके एटेक्स का जवाब देता है, उसे देखकर थौर कहता है, वंडर मैं तुम जो भी कर रहे हो चुपचा बेसे बंद कर दो, वरना ओडिन की ताड़ी की कसम, तुमारा वो हाल करूँगा जो तुमने सोचा भी नहीं होगा, मैं ये भूल जाओंगा कि तुम भी कभी एवेंजर थे, पर इसके बाद वंडर मैं सभी हीरोस पर हमला क बाद में बंद कर लेंगे, अबी टाइम stoीम ब्रोकन है, और किसी भी हाल में उसे ठीक करना बहुत जरूरी है, अगर आसान भाशन में कहूं तो अभी कुछ भी हो सकता है आरिन मैन इसके आगे कुछ बोलता कि उससे पहले इस पारडर मैन का स्पारडर सेंच सोर से बज़ने लगता है और वो सबी हिरोस से कहता है गाइस, कुछ तो होने वाला है और फिर तभी उन सब के सामने एक सोड़दार सफेद रोश्णी चमकती है और फिर जब वो रोश्णी हटती है तो सभी हीरोज यह देखते हैं कि उन सब के सामने एपकलिप्स खड़ाएं यानि कि एल सेबनूर और यहां पर वो अपने कई सारे होर्समेन के साथ आया है यहां आते ही अपकलिप्स कहता है तो इस बार हम कहां आ गए और यह जगा कौन सी है तो आखिरकार यह सब हो कहा रहा है अपकलिप्स को भी यह नहीं बता कि वो कहां पर है ऐसा लगता है कि टाइम लाइन्स में कोई बहुत बड़ी गड़ड़ी हुई है पर ये गड़ड़ी क्या है और हमारे हीरोज इसे कैसे ठीक करेंगे ये सब जानने के लिए आपको इस सीरिस का सेकेंड पार्ट देखना होगा जो की होफुली आप सभी को कली देखने को मिल जाएगा तो दोस्तो यही थी वीडियो नेक्स्ट अवेंजर्स कॉमिक सीरिस के पार्ट वन के उपर आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं और अगर आपको कोई और रेकमेंडेशन हो तो वो भी मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं और जैसा कि मैं वीडियो की स्टार्टिंग में भी बता चुका हूँ कि अगर आप सभी को हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए और वीडियो को लाइक करने के साथ वीडियो के कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट भी करिए आपको इस वीडियो के अंदर जो भी बात अच्छी लगी हो या जो भी बात बुरी लगी हो आप उन सब के बारे में हमें कमेंट्स में बता सकते हैं आप सभी के कमेंट्स हमारे लिए बहुत मैने रखते हैं और जब भी आप हमारी वीडियो को लाइक करते हैं तो उससे हमारा मोटिवेशन भी बढ़ता है तो इसलिए आप सभी वीडियो के कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट जरूर करिए और इस वीडियो को लाइक करते वे हमारा मोटिवेशन भी जरूर बढ़ाई है बागी तब तक के लिए अगर आप लोग हमारे चैनल की ऐसी और भी कमाल की कॉमिक सीरीज देखना चाते हैं तो मैंने कई सारी कमिक सीरीज के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाले वे हैं अगर आप चाहें तो डिरेक्ली उन सभी लिक्स के ठ्रू या फिर हमारे चैनल में जाकर उन सारी वीडियो को देख सकते हैं